नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। क्या आपको भी चाय और कॉफी बेहद पसंद है जिसके बिना आपकी आंखें नहीं खुलती? तो हो जाए सतर्क, ये वीडियो आपके लिए ही है। हम सभी को अपने दिन की शुरुआत एक कप चाय या कॉफी से करना पसंद होता है। इसमें कोई दोराहा नहीं है कि चाय और कॉफी दोनों ही हमारी सुस्ती भगा देती है और हमें पूरे दिन के लिए एनर्जी देती है। ये दोनों ड्रिंक हमें ताजगी से भर देती है। साथ ही जब हम शाम को काम से थक कर लौटते हैं तो चाय का एक कप हमारी सारी थकान मिटा देता है। कभी ज्यादा काम करना पड़े तो कॉफी हमें रात भर जगने के लिए मदद करती है। पर क्या आप जानते हैं कि आपकी फेवरेट चाय या कॉफी आपके दिल को कितना नुकसान पहुंचा सकती है? जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। चाय और कॉफी से आपके दिल को खतरा होता है। दिल को सुकून देने वाली चाय और कॉफी आपको बीमार कर सकती है। लेकिन अब सवाल आता है कि क्या आप चाय और कॉफी छोड़ सकते हैं? चाय और कॉफी छोड़ी नहीं जा सकती, लेकिन हाँ, इसका सीमित मात्रा में सेवन जरूर किया जा सकता है। चाय और कॉफी कई बार छोटी-मोटी समस्याओं का कारण बन जाती है। कई बार इसका ज्यादा सेवन करने से एसिडिटी की समस्या भी हो जाती है। पर सबसे गंभीर चाय और कॉफी के सेवन से समस्या दिल की बीमारी की हो जाती है। क्या आप जानते हैं बहुत अधिक चाय पीने से सबसे ज्यादा खतरनाक दुष्प्रभावों में से यह एक है कि आपका जो रक्तचाप होता है वो असंतुलन के कारण आ, आपको काफी दिक्कत देने लगता है। जब आप अधिक मात्रा में चाय का सेवन करते हैं तो यह आपके ब्लड प्रेशर को हाई कर देता है। यह आपके शरीर के लिए बहुत बुरा हो सकता है। इससे सीधा आपके हृदय स्वास्थ्य पर असर पड़ता है, जिसकी वजह से आपको काफी अजीब महसूस हो सकता है। हो सकता है कि आपको सांस लेने में भी तकलीफ होने लगे। वहीं चाय का ज्यादा सेवन करने से नींद भाग जाती है क्योंकि इसमें कैफीन की मात्रा ज्यादा होती है। यह आपकी नींद के चक्र को प्रभावित कर सकती है। कैफीन मेलाटोनिन हार्मोन्स के साथ हस्तक्षेप करता है, जो नींद के पैटर्न को प्रभावित करता है। ऐसे में स्लीपिंग पैटर्न हृदय संबंधित कई रोगों को जन्म दे सकता है। साथ ही कॉफी पीने से आपके रक्तचाप में वृद्धि देखने को मिलती है, लेकिन यह प्रभाव आमतौर पर अस्थायी होता है और समय के साथ कम हो जाता है। मगर कुछ लोग कैफीन के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं और उन्हें तेज दिल की धड़कन का अनुभव हो सकता है। यदि ये आप भी उन लोगों में से एक है तो कैफीन से बचना ही समझदारी है।
याद रखें कि कैफीन किन चीजों में पाया जाता है। चाय, green tea, coffee, energy drink, cola और चॉकलेट। तो आपको इन सभी चीजों का नियमित रूप से सेवन करना है। ऐसे में सवाल आता है कि आप अपनी हार्ट हेल्थ का कैसे ख्याल रख सकते हैं। तो आपको बता दें कि यदि आप चाय कॉफी पीने के शौकीन हैं तो इसे मॉडुलेशन के तौर पर आप कभी-कभी पी सकते हैं। कोशिश करें कि इसमें चीनी की मात्रा कम डालें और हेल्दी ऑप्शंस ट्राई करें। साथ ही अपनी हार्ट हेल्थ के लिए आप ये टिप्स भी अपना सकते हैं। रोजाना हल्का व्यायाम करें, तनाव कम लें, अपने कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियमित रखें, धूम्रपान से बचें, स्वास्थ्य अपना वजन को आपको स्वस्थ रखना है, बैलेंस रखना है, संतुलित आहार लेने हैं, चीनी और रिफाइंड फूड से आपको बचना है। तो आप इस तरीके की चीजों को अवॉइड करके खुद को फिट रख सकते हैं। बस आपको अपने लाइफस्टाइल को मेंटेन करने की जरूरत है और जो भी चीज आप खाते हैं उसका एक नियमित, एक, एक लिमिट के हिसाब से आप जब उसको लेंगे तो वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाता। लेकिन जब आप एक्सेस कर देते हैं किसी भी चीज का, चाहे वो चाय हो या कॉफी हो, आपको सर्दियों में देखा जाता है कि सुबह से लेकर शाम तक सिर्फ चाय ही चाय और कॉफी ही कॉफी चलती है, जो काफी नुकसानदायक होती है। इसलिए इस वीडियो को देखने के बाद आप ये तो समझ गए होंगे कि आपके दिल को सुकून देने वाली चाय आपको दिल की बीमारी की ओर ढकेल सकती है। सेफ रहें, सुरक्षित रहें। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहें इंडिया न्यूज डिजिटल। धन्यवाद।